दोस्तों, आज मैं आपके सैमसंग के डिवाइस की जो लॉक स्क्रीन होती है ना, उसके बारे में कुछ हिडन सेटिंग्स हैं, उनके बारे में बात बताऊंगा, ठीक है। जो आपकी लॉक स्क्रीन रहती है आपकी फ़ोन की, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आज का वीडियो और इस सेटिंग के बारे में हर कोई जानना चाहता है। तो फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, जब आप नीचे को नोटिफिकेशन डाउन करते हैं, नोटिफिकेशन पैनल को डाउन करते हैं ना, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने डाउन कर दिया तो मैं अपना इंटरनेट यहाँ पे बंद करूँगा, नहीं, लेकिन यहाँ से नहीं होगा, ठीक है। तो उसी तरह जैसे कि आप वाईफाई बंद कर रहे हैं, नहीं हो रहा, मतलब नेटवर्क सर्विस कोई भी यहाँ पे बंद नहीं हो रही जब तक आपके डिवाइस में लॉक लगा हुआ है। उसके बाद जैसे कि मैं आप देख सकते हो यहाँ पे मैं यहाँ पे फ़ोन रखता हूँ, ठीक है, लॉक स्क्रीन ओपन करते मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो इस तरह का नोटिफिकेशन आएगा, ठीक है। Gallery, torch, YouTube, contact, camera, ठीक है। तो ये सेटिंग आप यहाँ पे भी कर सकते हैं, इस तरफ भी कर सकते हैं, यहाँ पे भी कर सकते हैं। ये जो वॉच है ना, इसको भी आप कस्टमाइज़ कर सकती हैं। ऑल ओवर मिला के बहुत सेटिंग्स है जो कि आपको मैं आज बताना चाहता हूँ। तो मेरा वीडियो यहाँ पे ध्यान से देखना, तो बहुत ही मज़ा आने वाला है आज की वीडियो में। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो करना क्या है, ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, जैसे कि जो आपका जो इंटरनेट वाला बटन है ना, जैसे इंटरनेट डाटा आप ऑन करते हैं, ऑन ऑफ करते हैं, जब आपका फ़ोन लॉक होगा तब आप इसे ऑन ही कर पाएंगे। फॉर एग्जांपल आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। अभी मैंने ऑफ कर दिया, फ़ोन को लॉक लगा दिया, ठीक है। फिर मैं इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करूँगा तो मैं यहाँ से इसे ऑन करूँगा, ठीक है। डाटा को मैंने यहाँ से ऑन कर दिया, ऑन तो हो गया लेकिन ये ऑफ़ नहीं हो पाएगा। ऑफ़ करने के लिए आपको यहाँ पे अपना लॉक डालना होगा अपने डिवाइस पे, तभी ये ऑफ़ होगा। तो अब ये ऑफ़ हो चुका है, ठीक है। जब आपका फ़ोन अनलॉक होगा तभी ये आपका डाटा ऑफ होगा या फिर वाईफाई ऑफ होगा, लेकिन ऑन नहीं होगा जब आपका लॉक रहेगा, ठीक है। नहीं सॉरी, जब लॉक रहेगा तब आपका जो वाईफाई का ऑप्शन है ना, ये ऑन हो जाएगा लेकिन ऑफ नहीं होगा, ठीक है। तो करने की ऐसी सेटिंग मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। चलिए आते हैं सेटिंग वाले ऑप्शन में यहाँ पे, ठीक है, ध्यान से देखना। उसके बाद आपने नीचे को स्क्रॉल डाउन करना है, फिर लॉक स्क्रीन वाले ऑप्शन में जाना है यहाँ पे, ठीक है। फिर नीचे को स्क्रॉल डाउन करना है आपने, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे एक सेटिंग मिलेगी सिक्योर लॉक सेटिंग, ठीक है, यहाँ पे आपने क्लिक कर देना है। फिर आपने जो पैटर्न डाला है वो डाल देना है अपने डिवाइस पे, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है लॉक नेटवर्क एंड सिक्योरिटी, मतलब कि आपकी सिक्योरिटी लॉक रहेगी जब तक आपका डिवाइस लॉक है, ठीक है। तो इसको मैं ऑफ़ कर देता हूँ। तो चलिए मैं फ़ोन को लॉक लगाता हूँ, अब नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करता हूँ, इंटरनेट को यहाँ पे ऑन करता हूँ और यहाँ से ऑफ़ भी हो जाएगा, ठीक। अब उसी तरह वाईफाई ऑफ़ हो गया, ऑन हो गया। तो ये सेटिंग आपने सिंपली वहाँ पे ऑफ़ करनी है। तो आप उसे ऑन करेंगे सेटिंग को तो ये ऑन नहीं होगा, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे सेटिंग्स दिखाऊंगा जो मैंने यहाँ पे करके रखी हुई है, देख सकते हो आप। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है, तो इस तरह का नोटिफिकेशन आएगा। ये आपने कैसे सेट करना है और ये वॉच है ना, ये आपने कैसे सेट करनी है वो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ठीक है। उसके लिए आपको फ़ोन को अनलॉक करना होगा आपने, ठीक है। बैक आगे फिर क्या करना है, आपने गुड लॉक एप्लीकेशन पे जाना है, ठीक है। अगर आपने डाउनलोड नहीं किया तो उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा, ठीक है। फिर आपने लॉक स्टार वाले ऑप्शन में यहाँ पे जाना है, चले गए। अब यहाँ पे ध्यान से देखना है, ठीक है, बहुत ही ध्यान से देखने वाली चीज़ है। आपने यहाँ पे एडिट प्रोटेक्ट Lock Screen पे जाना है, ठीक है। चले गए। यहाँ पे आपने इस तरफ वॉलपेपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, मतलब कि आप वॉलपेपर अपने हिसाब से कस्टमाइज़ करके रख सकते हैं। ये भी ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। फिर क्लॉक वाला आ गया, तो क्लॉक मैंने अगर ये वाला रखना चाहते हैं, अगर आप इस तरह की रखना चाहते हैं, इस तरह की रखना चाहते हैं नॉर्मल, तो वो भी रख सकते हैं। अगर आप इस तरह, मैं मुझे ये वाली क्लॉक पसंद है तो मैं यहाँ पे इसे क्लॉक को यहाँ पे सिलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आइटम्स वाले ऑप्शन में जाऊँगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखने वाली बात है, ठीक है, गॉट it. यहाँ पे आपने सेट कैसे करना है ये वाला जो आपका नीचे रखा हुआ मैंने, ठीक है, नोटिफिकेशन वाला, नोटिफिकेशन ऐप वाला। तो आपने शॉर्टकट मल्टीपल में जाना है, ठीक है। हट गया ना, अब सिंपल हो गया। अब शॉर्टकट पे क्लिक करूँगा तो आपका नॉर्मल वाला आ गया जैसे यहाँ पे, ठीक है, जो नॉर्मल आपके डिवाइस में रहता है। तो अब मैं यहाँ पे शॉर्टकट पर दोबारा करूँगा, शॉर्टकट पे क्लिक करूँगा, आ गया। फिर अब मैं यहाँ पे फिर से क्लिक करूँगा तो इस तरह भी सेट कर सकते हैं आप, इस तरह भी कर सकते हैं और इस तरह भी कर सकते हैं। जब आप फर्स्ट टाइम इसे सेट करेंगे तो यहाँ पे प्लस का आइकन आएंगे, मतलब कि ऐड का ऑप्शन आएगा। तो सिंपली आपने यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। फिर इस तरह क्लिक कर देना है यहाँ पे, तो आपका ऑप्शन यहाँ पे ऐड करने का आ जाएगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ऐड करके रखी हुई है, तो मैं शॉर्टकट में जाऊँगा, यहाँ पे ऐप यहाँ पे सिलेक्ट कर लूँगा अपने हिसाब से, ठीक है। तो आपने इस तरह अपनी जो भी ऐप्स रखनी है तो आपने इस तरह यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है, ठीक है। उसके बाद आपने सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, क्लिक हो गया, फिर बैक आ जाएंगे। फिर आप अपने फ़ोन को लॉक लगाएंगे, फिर अनलॉक करेंगे तो आपको ये ऑप्शन यहाँ पे दिखेगा नीचे, ठीक है, जिस तरह मेरे फ़ोन में यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। तो इसको मैं ऊपर करता हूँ और मेरी क्लॉक भी ऊपर चेंज हो चुकी है, ठीक है। और उसके बाद आप ये वाली सेटिंग भी कर सकते हैं, नेटवर्क वाली, जैसे मैंने आपको बताई, ठीक है। तो ये था आज का वीडियो, मैं आशा करता हूँ पसंद आया होगा। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।